हेलो दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये एक SOIL compactor है और इसका यूज़ जो है हम कॉम्पैक्शन के लिए करते हैं। मतलब जैसे कि हमारा अगर कोई स्ट्रक्चर है, कोई भी स्ट्रक्चर, रोड हो, बिल्डिंग हो, ठीक है, तो उसके जगह पर यूज़ किया जाता है। आज हम इसका यूज़ कर रहे हैं हमारे बिल्डिंग के फाउंडेशन में। तो जो प्लिंथ लेवल है उसको हमने मुरुम मुरुम से फिल कर लिया है, ठीक है, और इसके ऊपर हमारा ग्राउंड फ्लोर का जो बॉटम स्लैब है वो आने वाला है। लेकिन वो स्लैब करने से पहले हमें उसके बॉटम का जो पोर्शन है उसको स्ट्रॉन्ग और हार्ड बनाना पड़ता है, उसके लिए हमें कॉम्पैक्ट करना पड़ता। और तो हम मटेरियल जो भी उसमें, इसमें मुरुम है और इसमें जो है जो बारीक चूरी होती है गिट्टी की, वो हमने यहाँ पे डस्ट जो है वो हमने फिल की है और उसको हम कॉम्पैक्ट कर रहे हैं ताकि जो भी हमारा ग्राउंड फ्लोर का स्लैब आए तो ग्राउंड फ्लोर का जो स्लैब हमारा आ रहा है उसको अच्छा हार्ड सरफेस मिले और फ्यूचर में जो है हमारा स्ट्रक्चर का अंडुलेशन ना हो, जो स्लैब जो हमारा अंडुलेशन ना हो या फिर टाइल जो है उसके नीचे का पोर्शन अनसेटल ना हो, ठीक है, उसके लिए हम कॉम्पैक्शन कर कराना ज़रूरी है। अगर आपने ऐसा नहीं करवाते तो आपका बहुत भारी नुकसान हो सकता है। तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। मैं आपको यही सजेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप घर का कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो आप इस तरह का SOIL compactor का मशीन का यूज़ करके आपका जो प्लिंथ लेवल में आपने जो मटेरियल फिल इस तरह का SOIL compactor यूज़ करना बहुत ज़रूरी है। जैसे मैंने कहा कि आपको भारी नुकसान हो सकता है, सच्ची में भारी नुकसान हो सकता है, ठीक है, क्योंकि क्या होना आपका घर जो है आप एक बार कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, अगर उसका जो ये जो फील ये जो कॉम्पैक्शन अगर अच्छे से नहीं हुआ तो फ्यूचर में जो भी आपने टाइल्स लगे या फिर जो भी आपने ग्राउंड फ्लोर का बॉटम स्लैब डाला है वो उसमें बहुत सारा प्रॉब्लम आ सकता है, आपका फाउंडे आपका जो प्लिंथ जो प्लिंथ लेवल है वो अनसेटल हो सकता है, ठीक है। तो ये सब ज़रूर करवाए और जो भी आपके कॉन्ट्रैक्टर है या फिर उनको ध्यान याद से इस बारे में बोले, उनसे इस बार ये करवाना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। एज ए civil engineer मैं आपको रिकमेंड करूँगा करूँगा कि आप इसको करवाना ही चाहिए, चाहे कुछ भी, फिर आपका पाँच सौ स्क्वायर फीट का घर हो या फिर पाँच हज़ार स्क्वायर फीट का घर हो, कितना भी छोटा हो कितना भी बड़ा, आपको ये चीज़ करवा लेनी ही चाहिए, ठीक है। So thank you for watching this video, sign off Dhansa.